हेलो चैंपियन, स्वागत है आप सभी का ओनली Selection World में। और आज मोदी जी का बर्थडे है, तो सबसे पहले तो हैप्पी बर्थडे मोदी जी। और सितंबर में लगातार लाइन से बर्थडे आते हैं सभी के, आप में से भी बहुत सारे लोग, आज होगा किसी का, कल होगा किसी का, परसों होगा, बीते हुए में किसी का आने वाले कल में होगा, परसों में होगा। तो जितने भी बर्थडे आ रहे हैं सभी को, आप सभी को जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और घर में आपके क्या चल रहा है, किस तरह का माहौल है, जिंदगी में क्या चल रहा है, जरूर बताइएगा। जो भी प्रॉब्लम हो डिस्कस कीजिएगा। तो हमने जी ट्वेंटी के बारे में पिछले वीडियो में बात की थी और इस वीडियो में हम जो बड़ी अगली उपलब्धि है हमारी, मतलब इससे पहले इसरो ने जो इतिहास रचा है चंद्रयान 3, उसने जो बिग Discoveries की हैं वहां पर जाके, साउथ पोल पे पहली बार कोई देश उतरा और वहां से जो जो हमें प्रूफ मिल रहे हैं उनकी हम बात करेंगे, किस टेक्नोलॉजी के द्वारा हम पता लगा रहे हैं, ठीक है। तो चंद्रयान थ्री, chandrayaan 3 पहुंचा था, बहुत ही सेफ लैंडिंग हुई थी, ठीक है। अब एक होप एक्सपेरिमेंट भी वो डेवलप कर चुका है, वहां पे पूरा कर चुका है। साथ में बहुत सारी बिग Discoveries हुई हैं, जिसमें से ऑक्सीजन का हमको पता लगा है, ठीक है, कि ऑक्सीजन वहां पे है। अभी वो वहां की रॉक्स में, मिट्टी में है, सॉलिड फॉर्म में है, जो यहाँ पे जिस तरह से एयर फॉर्म में उस तरीके से नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत बड़ा उसका आ, क्या बोले मात्रा है, बहुत बड़ी क्वांटिटी है, जिससे बिलियन से भी ज्यादा पॉपुलेशन 25 साल तक सांस ले सकती है, लेकिन अभी वो सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। सल्फर की पुष्टि हुई है, ठीक है। किस तरीके से हमें पता लगाते हैं टेक्नोलॉजी को देखेंगे हम, लेजर के द्वारा, वेवलेंथ के द्वारा उसको चेक करते हैं लेजर भेज के, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि चंद्रयान 3 था क्या। चंद्रयान 2 के बाद में एक हमारा ये फॉलो ऑन मिशन था, S, S D C C Sriharikota से भेजा गया है, श्री हरिकोटा से, ठीक है। अब ये कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं, स्पेक्स हैं जिनको हम देख लेते हैं। तो मिशन लाइफ क्या ली गई थी, 1 लूनर डे, 14 अर्थ डेज, जिसको पूरा करके अभी ये सो भी चुका है, ठीक है, स्लीप मोड में है। और 22 सितंबर को वापस से अगर ये जागता है तो और कुछ हमें जानने को मिलेगा, क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहे हैं हम कि 22 सितंबर को ये फिर से जागे, ठीक है। और लैंडिंग साइट जो थी वो ये थी हमारी साउथ पोल की। पेलोड्स क्या है लैंडर में देखते हैं। सबसे पहले रामभा टेक्नोलॉजी यानी radio anatomy of moon bound hyper sensitive ionosphere and atmosphere, इसका यूज हुआ। CHASE Chandra surface thermophysical experiment के लिए, instrument for lunar seismic activity ILSA और LRA, laser retroflector array, alpha particle x-ray spectrometer और laser induced breakdown spectroscope propulsion LIBS module, ये लैंडर में सब हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं तो देखिए नेक्स्ट क्या है, ये शेप भी लैंडर में ही है, ठीक है। Spectropolarimetry of habitable planet earth, ठीक है, ये शेप है। इसके बाद टू मॉड्यूल कॉन्फ़िगरेशन है, जिसमें से एक प्रोपल्शन मॉड्यूल है, lander from launch injection to lunar orbit, जो लॉन्च से लेके लैंडर को लेके जाता है लूनर ऑर्बिट तक। इसके बाद है लैंडर मॉड्यूल जो कि लैंड करवाता है, रोवर इसके अंदर रहता है। इसके बाद मास कितना है, पावर जनरेशन कितना करते हैं, कम्युनिकेशन है, लैंडर सेंसर्स हैं, किस किस टेक्नोलॉजी का यहाँ पे यूज हो रहा है, laser, laser inertial referencing and accelerometer package, K band altimeter, lander position detection, ठीक है, L S D S C, lander hazard detection and avoidance camera. तो ये जो टेक्नोलॉजी हमने यूज की है वो यहाँ पे सारी बता रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में आप देख सकते हैं लेजर अल्टीमीटर है, लेजर के द्वारा काफी चीजें यहाँ पे हम पता लगा रहे हैं। Laser altimeter, laser Doppler velocity meter है, वेलोसीमीटर है, लैंडर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, माइक्रोस्टार सेंसर है, ठीक है। इसके बाद लैंडर प्रोपल्शन सिस्टम में क्या है, bi propellant propulsion system. Bi propellant में क्या होता है, आपका जो फ्यूल है वो अलग रहता है और ऑक्सीडाइजर आपका अलग रहता है, फिर दोनों एक साथ कंबशन चैम्बर में मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे 4 नंबर्स ऑफ 800 एंड थ्रोटेबल इंजन and 8 numbers of 58 N, ठीक है। लैंडर मैकेनिज्म में क्या है, यहाँ पे लैंडर लेग है, रोवर रैंप है, रोवर है, इल्सा है, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। तो इन स्पेसिफिकेशन के बाद में हम देखते हैं कि क्या डिस्कवरीज हमारी रही हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, ये जो चीजें लगी हुई इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे। सबसे पहले मैंने आपको रंभा का बताया था, ठीक है, लैंडर में आया था, तो इसका क्या रोल था, to measure the near surface plasma ions and electrons density and its changes with time. जो नियर सरफेस प्लाज्मा है उसकी डेंसिटी क्या है और किस तरीके से चेंज हो रही है, ठीक है, ये पता लगाना था। इसके बाद है चेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट, जो थर्मल प्रॉपर्टीज है लूनर सरफेस की, इससे हमको पता लगा है। मैं आपको एक्सपेरिमेंट के जरिए दिखाऊंगा किस तरीके से हमने पता लगाया। पर मिलीमीटर में 10 डिग्री सी का चेंज आ रहा है। वहां पे आप सोच के देखिए, अंदाजा लगा के देखिए कि ह्यूमन अगर कल को जाएंगे, ह्यूमन मिशंस भी होंगे 50 साल से, ठीक है, 50 ईयर्स से लगभग कोई ह्यूमन मिशन वहां पे नहीं हुआ है। 1972 के लास्ट में हुआ था, अब लगभग 50 साल हो चुके हैं, कोई ह्यूमन मिशन वहां पे नहीं हुआ है। अगर हम अब ह्यूमन मिशंस में जाएंगे तो देखिए वहां लूनर सॉइल से क्या क्या यहाँ पे जो साउथ पोल पे पहली बार हमारा chandrayaan 3 पहुंचा है, उसने क्या शॉकिंग चीजें दी हैं कि पर मिलीमीटर में 10 डिग्री सी का वहां पे चेंज आ रहा है, ठीक है। Instrument for lunar seismic activity ILSA के यूज था to measure seismicity around the landing site. कितने भूकंप आते हैं वहां पे, ठीक है। कल को आप बातें सुनते हैं कि हम चांद पे घर बना लेंगे, चांद पे प्लॉट कटिंग हो रही है, ठीक है, चांद पे कल को बाजार लगेंगे, सब्जी मंडियां लगेंगी, कल को मतलब शहर बसेगा, तो कितने भूकंप वहां पे आते हैं ये भी तो सब देख लेना जरूरी है, और उसको हम कैसे झेलेंगे जो यहाँ पे हम छोटे से भूकंप नहीं झेल पाते, तो सिस्मिक एक्टिविटी वहां पे पता लगाने के लिए भेजा गया। इसके बाद है L R A, it is a passive experiment to understand the dynamics of moon system. Passive experiment है to understand the dynamics of moon system. इसके बाद L I B S laser induced breakdown की बात करते हैं, तो qualitative and quantitative elemental analysis and to derive the chemical composition and infer mineralogical composition to the further our understanding of lunar surface. Lunar surface की और अंडरस्टैंडिंग को हम कैसे समझ सकते हैं। इसके बाद अल्फा पार्टिकल एक्सरे के थ्रू बताने के लिए क्या है APXS to determine the elemental composition. Elemental composition इन सब का हम कैसे वहां पर निकाल सकते हैं, इनको चेक कर सकते हैं लूनर सॉइल में, और मिला है काफी कुछ, हम बात करेंगे एक्सपेरिमेंट के थ्रू, सब चीज बताई हुई है। सल्फर, ठीक है, सल्फर कंफर्म हुआ है, आयरन है।
वहां पे ऑक्सीजन है, ठीक है। और अब क्या ढूंढा जा रहा है, हाइड्रोजन हम ढूंढ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अगर देखिए हाइड्रोजन भी मिल जाता है, ऑक्सीजन पहले मिल चुका है, अगर हाइड्रोजन भी मिल जाता है तो पानी की संभावना हम तलाश सकते हैं, ठीक है, और फिर जीवन आ सकता है, क्योंकि जल है तो जीवन है, ठीक है। इसके बाद चंद्रयान 3 लैंडर में इस देख सकते हैं क्या क्या चीजें लगी हुई हैं, उसका डायग्राम है, किस तरह से ऑर्बिट में भेजा गया था, ठीक है, ये किस तरीके से सारी टेक्नोलॉजी यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है। इसके बाद में हम देखते हैं अभी तक की डिस्कवरीज क्या है, ठीक है। तो अभी तक की डिस्कवरीज देखिए क्या क्या है यहाँ पे। ये शेप की बात की ही थी हमने, ये लैंडर में था, ठीक है। और spectropolarimetry habitable on planet Earth, future discoveries of smaller planets in reflected light would also allow us to probe into variety of exoplanets. और भी जो एक्सोप्लैनेट्स हैं और भी जो हम दूर दूर के ग्रह हैं उनमें जा सकते हैं, ठीक है। तो उस चीज का पता लगाने के लिए मतलब यहाँ से संभावना तलाशी जा रही है। और चंद्रयान 3 को क्या क्या मिला है, ऑक्सीजन मिली है, सल्फर मिला है, आयरन मिला है, सिलिकॉन मिला है, ठीक है। दो मेजर फाइंडिंग्स यहाँ पे हैं, टेम्परेचर के बेस पे, उसको भी हम ग्राफ से समझेंगे, और सेवरल एलिमेंट्स इंक्लूडिंग ऑक्सीजन भी यहाँ पे मिला है। Chandrayaan 3 has already made some significant progress in its work, has confirmed the presence of sulfur, aluminium, calcium, iron, chromium, titanium, manganese, oxygen. इतनी सारी चीजें मिली हैं। और कैसे पता लगा रहे हैं हम, लेजर के थ्रू वेवलेंथ को एक्सेस करके हम पता लगा रहे हैं कौन सा एलिमेंट है ये, ठीक है। And silicon on the lunar surface, the south pole की बात हो रही है यहाँ पे। ISRO has released a chart showing the presence of these elements, ठीक है। तो ये अगस्त 23 से लेकर अगस्त 30 तक क्या किया है हमारे चंद्रयान ने, सारी रिपोर्ट है और ग्राफ के द्वारा आपको बताया गया है कि किस तरीके के एक साइड यहाँ पे रिस्पॉन्सेज हैं और एक साइड यहाँ पे वेवलेंथ है। लेजर भेज के रिस्पॉन्सेज के हिसाब से वेवलेंथ में जो चेंज आ रहा है उसके हिसाब से हमने निकाला है। तो ये आयरन है, एल्यूमिनियम है, सल्फर है, ठीक है, क्रोमियम, इस तरीके से ये सारी चीजें हमने निकाली हैं। तो क्या क्या मिला है यहाँ पे, chromium, iron, titanium, manganese, silicon, oxygen, aluminium, sulphur, ठीक है, ये सब यहाँ पे मिला है हमें, ठीक है। और हाइड्रोजन की खोज जारी है, क्योंकि हाइड्रोजन भी अगर मिलता है तो फिर बल्ले बल्ले है, फिर ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, जल बनाया जा सकता है, ठीक है। तो अपने ही फर्स्ट टाइप के इन सिटू एक्सपेरिमेंट्स के लिए इसको भेजा गया था, ठीक है। साउथ पोल क्यों पिक किया गया, इसरो चीफ एस सोमनाथ ने बताया कि अलग ही यहाँ पे एक अलग ही हमको संभावना थी चीजें मिलने की, और वैसा हो भी रहा है क्योंकि किसी देश ने अभी तक नहीं किया है। पहली बार हम साउथ पोल को एक्सप्लोर कर रहे हैं और बहुत सारी चीजें मिल रही हैं। देखिए मैंने आपको टेम्परेचर का बताया था, तो इस साइड देखिए डेप्थ है, इस साइड डेप्थ है और इस साइड टेम्परेचर है। तो ये जो सोइल है इसमें आप देख सकते हैं चेस्ट के द्वारा बताया जा रहा है माइनस टेन डिग्री सेंटीग्रेड है माइनस एटी एम एम पे। उसके बाद देखिए माइनस सिक्सटी पे कहाँ आ जाता है, टेन आ जाता है, माइनस फोर्टी पे थर्टी के आसपास है, माइनस ट्वेंटी पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 10 के आसपास ये 60 पे है, तो 80 में 80 का चेंज है, हर 10 मिलीमीटर में यहाँ पे 10 डिग्री सेंटीग्रेड जो है चेंज हो रहे हैं, ठीक है। तो 4 मीटर डायमीटर क्रेटर भी एक था जहाँ पे एक गड्ढा सा था और वहां पे गिरने वाला था प्रज्ञान हमारा, तो उसको गिरने से बचाने के लिए लोकेशन भी उसकी चेंज कर दी गई है, ठीक है, क्योंकि साउथ पोल पे इस तरह के बहुत सारे क्रेटर हैं, बहुत सारे गड्ढे हैं जिनमें गिर सकता है, तो वो सब देख के उसकी लोकेशन भी चेंज कर दी गई है, पाथ उसका चेंज कर दिया गया है। टेम्परेचर देखिए चंद्रयान 3 ने मेजर किया, सॉइल टेम्परेचर जो है इंटरेस्टिंग फाइंडिंग यहाँ से मिली, temperature ranges from minus ten degree to minus ten degree Celsius to around seventy degree Celsius. Minus ten से लेकर सेवेंटी कितनी बड़ी रेंज है, ठीक है, माइनस टेन से लेकर सेवेंटी डिग्री सेल्सियस इतनी बड़ी रेंज यहाँ बहुत छोटे से उसमें, बहुत छोटी सी मिट्टी में आप जाएंगे अंदर, इतना बड़ा टेम्परेचर डिफरेंस है। Minus ten degree was recorded at eighty M M under the ground, sixty degree was above the ground around twenty M M, ठीक है। तो इतनी सी डिस्टेंस में माइनस एट्टी से ट्वेंटी में चेंज हो जाता है, माइनस टेन डिग्री सी से लेकर सेवेंटी डिग्री सी बहुत बड़ा चेंज यहाँ पे हो जाता है, ठीक है। तो ये देखने को मिला। इसके बाद कुछ इमेजेस हम देख लेते हैं, स्पेसिफिकेशंस हम वैसे भी देख के आ रहे हैं, यहाँ पे आप डायग्राम के थ्रू स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। मेजर स्पेसिफिकेशन क्या है, मिशन लाइफ है 1 lunar day, major specification 1 lunar day, ये लैंडर के लिए, रोवर के लिए, ठीक है। इसके बाद में हम बात करें तो रिजल्ट्स क्या हैं। सबसे पहले 27 अगस्त को फर्स्ट ऑब्जर्वेशन आई है चेस्ट के through, payload on board Vikram lander, ठीक है। इसके बाद 28 अगस्त को कंफर्म किया presence of sulphur through unambiguous in situ measurement. In situ measurement क्या होता है? इन सीटू मतलब ऑन साइट, ठीक है, नेचुरल या ऑन साइट मतलब वहां पे जाके हमने पता लगाया, ठीक है। अगस्त 30 को क्या APXS on board channel 3 rover detects the presence of minor elements, ठीक है। तो एपीएक्सएस ने माइनर एलिमेंट्स की प्रेजेंस जो हमने देखे बहुत सारे एलिमेंट्स उनकी प्रेजेंस को कंफर्म किया। उसके बाद अगस्त 31 में listens to the movement around the landing site, Rambha LP on board Chandrayaan 3 measures near surface plasma content August 30 पे, ठीक है। तो ये सारे डेवलपमेंट चल रहे हैं और इनहेबिटेट जो टेम्परेचर है माइनस टू हंड्रेड डिग्री सी इस तरह का चला जाए जिसमें हमारा रोवर काम नहीं कर पाएगा, उसके पहले ये सारे एक्सपेरिमेंट हमने ले लिए और अब वो सिचुएशन है जिसमें वो स्लीप में है, ठीक है। तो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या है? ISRO released an image captured by <coughs> landing imager camera revealing a segment of Chandrayaan 3 landing site along with the shadow of a lake. The chosen landing site is a relatively flat region on the lunar surface. Communication link was established between the Chandrayaan 3 lander and mission control in the Bangalore on Wednesday. This connection adds redundancy as the link between Vikram lander and Chandrayaan 2 was already in place before the descent. ठीक है, चंद्रयान 2 से भी लिंक बना हुआ था तो वहां से भी ये चंद्रयान 3 का भी लिंक एस्टेब्लिश किया गया है। On Wednesday, Pragyan rover descended from the Vikram lander and undertook its first moon walk. तो मून वॉक आप देखते हैं माइकल जैक्सन की, और यहाँ पे मून वॉक कर रहा है हमारा लैंडर। तो <clears throat> वेडनेसडे को प्रज्ञान ने डिसेंड किया और पहली मून वॉक अपनी की, ठीक है, सरफेस पे चला और फिर क्रेटर में गिरने वाला था, वहां से इसको रूट इसका चेंज कर दिया गया, ठीक है।
इक्विप्ड है एक सोलर पैनल से। हम उम्मीद कर रहे हैं कि जब ये उठेगा तो इसको सोलर एनर्जी मिल चुकी हो और ये वापस से एक्टिव हो जाए बाईस सितंबर को और कुछ और जानकारी हमको मिल सके। Indian Space Agency confirmed on Thursday that all Chandrayaan 3 mission activities are proceeding as planned and all systems are functioning normally. सब कुछ सही चल रहा है, ये थर्सडे को हमने कंफर्म किया और पेलोड्स, इल्सा, रंबा, चेस्ट सब एक्टिवेट हो गए और सबने अपने काम किए, ठीक है। फोर्टीन अर्थ डेज का जो हमारा लूनर डे था, एक दिन होता है लूनर डे और अर्थ के हिसाब से 14 डे है, इस पे काम हमको करना था, इसमें काम हमने किया। Before the temperature drops below minus two hundred degree Celsius, जो मैं आपको बता रहा था माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस गिर जाता है, उसके पहले हमको जो जो पता लगाना था हमने पता लगाया। वो तो टॉलरेंस लेवल होता है चंद्रयान थ्री इंस्ट्रूमेंट, जो हमारे इंस्ट्रूमेंट है उनके टॉलरेंस लेवल से फिर ऊपर चलाता है, फिर वो काम नहीं कर सकते, तो अभी वो सिचुएशन चल रही है। Objectives of Chandrayaan 3 India third lunar mission was safe and soft landing on the lunar surface, the rover moving on the moon surface and in situ scientific experiment. तो जो जो हमको करना था, इन सिटू साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स करने थे, ठीक है, सेफली लैंड करना था और वहां पे लूनर सरफेस का जायजा लेना था, वो सब हम कर रहे हैं, ठीक है, जो हम करना चाहते थे वो सब हम कर रहे हैं। ये ट्रेजेक्ट्री मैंने आपको दिखाई थी, ठीक है, ये जो भी मैंने आपको बताया, रामभा, चेस्ट, इल्सा, एल आई बी एस, जहां से हम पता लगाते हैं सब चीजें, ए पी एक्स एस, यहाँ पे एक्सरे के थ्रू, यहाँ पे <clears throat> स्पेक्ट्रोपोलरीमीटर एमिशन है। इसमें operational heavy lift launch vehicle जो है वो सारी चीज यहाँ पे बताई गई है, हाइट कितनी थी इसकी, प्रोपल्शन स्टेजेस, ठीक है। तो एक देश के हिसाब से जानकारी होनी चाहिए, हम देशवासी हैं, एक एस्पिरेंट के हिसाब से हमें जानकारी होनी चाहिए, करंट अफेयर में आ सकता है, एक नॉर्मल सिविलियन के हिसाब से भी, एक आर्मी के हिसाब से हर तरीके से जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, और वो यहाँ पे सारी आपके पास अवेलेबल है, ठीक है। <clears throat> नॉर्मल फ्लाइट, इसका सीक्वेंस किस तरह से था, S टू हंड्रेड इग्निशन यहाँ पे था और एस टू हंड्रेड सेपरेशन, ठीक है, यहाँ पे इग्निशन सेपरेशन इस तरीके से ये चला है, ये रूट, ये पाथ इसने पूरा फॉलो किया है, ठीक है। क्रायोजेनिक स्टेज, लिक्विड स्टेज, ये सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। इसके बाद जो मैं आपसे बात कर रहा था कि एक होप मिशन, होप मिशन क्या है? होप मिशन का मतलब ये होता है कि यहाँ से थोड़ा सा ऊपर उठ के, थोड़ा सा ऊपर उठ के अपनी पोजीशन से 40 सेंटीमीटर ऊपर उठ के, यहाँ से 40 सेंटीमीटर, बहुत छोटा सा 40 सेंटीमीटर ऊपर उठ के 30-40 सेंटीमीटर अवे ये वापस से, मतलब अपनी पोजीशन से 40 सेंटीमीटर उठ के वापस से यहाँ <clears throat> लैंड कर जाता है, ठीक है, इतना ही है। तो ये क्यों है, ये क्यों किया जा रहा है ऐसा एक्सपेरिमेंट? होप का मतलब क्या होता है? होप का अगर आप बेसिक मतलब समझेंगे तो बेसिक मतलब होता है कि एक टांग पे खड़े होके, एक टांग पे खड़े होके इस तरीके से बिना दूसरी टांग उठाए, मतलब जितनी दूर जा सकता हूँ, एक सिंपल सा नॉर्मल भाषा में समझेंगे तो ये है। तो ये होप जो है हमने लैंडर से क्यों करवाया है? ये इसलिए करवाया है कि अगर कल को जाते हैं, इंसान जाते हैं, हम मैन मिशन करते हैं, तो वहां पे जाके कुछ हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ठीक है, यानी <clears throat> मैन के लिए कितना हैबिटेबल है, वहां पर जाके हमारे इक्विपमेंट काम भी करते हैं कि नहीं करते, हमारे कहने से कुछ कर पाते हैं कि नहीं, वो सब चीज देखने के लिए तो होप एक्सपेरिमेंट भी सक्सेसफुली परफॉर्म किया है, जिसका बेसिकली मतलब क्या है मैंने आपको बता दिया।
अपने आप को 40 सेंटीमीटर उठा के 40 सेंटीमीटर दूर रख देना। जैसे मैंने आपको बताया हॉप का मतलब है एक टांग पे खड़े होके फिर आप एक टांग से रख देते हैं, ठीक है। तो यही सिंपल सी चीज़ है, ये हॉप भी हमने कर लिया है। और another significant milestone undertook a hop experiment, hop experiment भी हमने कर लिया है। तो इसरो ने कंफर्म किया lander has successfully underwent a hop experiment and on command it fired the engines, elevated itself about 40 centimeter as expected and landed safely at a distance 30-40 centimeter away. चांद पे पहुंचने के लिए इतनी दिक्कत थी, हमने चांद के चांद पे ही उठा के वापस से इसको लैंड करवा लिया है। Successful hop experiment and kick start could have significant bearing on the future missions which are launched with an objective to bring back samples from the moon and also future human missions. जो आपको बता रहा था कि ह्यूमन, ह्यूमन मिशंस भेजे जाएंगे, वहां से कुछ सैंपल कलेक्ट करने के मिशन भेजे जाएंगे, तो वो सब काम हम कर सकें, इसी के लिए है। The lander module with the rover Pragyan in the belly made a successful soft landing on August 23। अगस्त 23 को सेफली लैंडिंग हो ही चुकी थी। ये सारे काम हम कर चुके थे और अब हम इसको भी कर चुके हैं, होप एक्सपेरिमेंट भी हम कर चुके हैं, ठीक है। Exceeded its mission objectives, it successfully underwent a hop experiment on command. ये सब चीज हम देख चुके हैं कि ये भी काम हमारा कर चुका है। इसके बाद में क्या स्पेसिफिकेशन है हमारे, क्या मेजर स्पेसिफिकेशन है और इसके अलावा क्या किया है। इन सिटू मेजरमेंट्स हमारे चल रहे हैं, ठीक है, इन सिटू मेजरमेंट्स हमारे चल ही रहे हैं। मैंने आपको बताया इन सिटू का मतलब क्या है, ऑन साइट मेजरमेंट्स हमारे चल रहे हैं। Has indicated the presence of plasma near the lunar surface. Plasma जो फोर्थ स्टेज ऑफ पार्टिकल होती है, लिक्विड, सॉलिड, गैस और प्लाज्मा, तो प्लाज्मा की प्रेजेंस भी यहाँ पे देखी गई है। Two payloads have detected confirm sulphur in the moon's south polar region, तो सल्फर को भी कंफर्म किया है साउथ पोलर रीजन में, ठीक है। Pragyan has traversed over 100 meters from Vikram on the surface of the moon. 100 meters ने ट्रेवर्स किया। ISRO said on September 2 that the Pragyan had completed its assignment, it had been safely parked and set into sleep mode. तो मैंने आपको बताया कि सारे काम जो उसको भेजे गए थे सारे कर चुका है और अभी स्लीप मोड में है। The battery was fully charged and the solar panel was oriented to receive the light in the next sunrise expected on September 22. जो मैंने आपको बताया कि 22 सितंबर को उम्मीद है कि फिर से जाग जाएगा, ठीक है। तो ये सारी बातें थी हमारे चंद्रयान मिशन को लेके, ठीक है। और होप एक्सपेरिमेंट भी मैंने आपको बताया, होप एक्सपेरिमेंट भी किया है, क्या टेक्नोलॉजी यूज हुई है, ठीक है, क्या क्या हमारी फाइंडिंग्स हैं, क्या क्या फाइंडिंग्स ये निकाल चुका है, क्या क्या चीजें हम पता लगा चुके हैं। तो oxygen, sulphur, silicon, chromium, iron, बहुत सारी चीजें हमको मिली हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही था और जो भी रोचक जानकारी हम आपके पास लेके आते रहेंगे और जो भी जिस भी एग्जाम में आपको दिक्कत आ रही है या फिर किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी चीज में, वो हमसे शेयर करते रहिए, हम उसको सॉल्व करते रहेंगे, ठीक है। क्योंकि आपका टारगेट हमारा टारगेट है आपका सिलेक्शन, और सिलेक्शन मीन्स ओनली सिलेक्शन। जय हिंद।